हेलो इंजिनियर्स आज मैं आप लोगों को PB structure में क्रेन बीम के बारे में बताने जा रहा हूँ तो यह जो आप supports देख रहे हैं यहां पर structure में यह है crane beam और PB structure में बहुत most important role होता है तो जैसे कि यह देख रहे हैं जो beam run हो रही है यहां से एक frame है वो crane beam का है जो की column से एक separate column देके उसमें support दिया गया है आप यहां देख सकते हैं कि यहां support दिया गया है चैनल support से इसको support किया गया है और crane beam का जो column है वो separate लिया गया है क्योंकि इसमें जो loading है जो client के तरब से requirement थी उसमें जो loadingS provide हो रही थी तो loadingS के वज़ए से here separate column देखे उसमें loadingS apply की गई है और वहां पे crane beam के लिए separate structure लिया गया तो यह जो हुता है इस पूरा design जो होता है वो as per हमारे requirements के according होता है और इसमें जो है वर्किंग करने में बहुत जादा डिफिकल्टी पीबी स्ट्रक्चर में जो आती है वो फ्रेम के असेंबल में जो होता है वर्किंग उसमें आती है